हेलो बच्चों, good morning, welcome to our YouTube channel AIMS Institute of Learning. मैं Parimal sir आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। बच्चों आज हम लोग एक फिर से एक नए टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं जो कि हमारे मैथमेटिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसका नाम है, जैसे कि आप थंबनेल में भी देख चुके हैं, De-Moiver's Theorem. कहने के लिए तो एक थ्योरम है छोटा सा, लेकिन इसका यूज हम लोग बहुत जगह बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड जो कैलकुलेशंस है उसको इजी करने में, उसको आसान तरीके से समझने में, कैलकुलेट करने में हम लोग यूज में लेते हैं। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं आज इस थ्योरम को। बेसिकली ये B.Sc का पोर्शन में रहता है, या तो अगर आप यूनिवर्सिटीज़ में हैं तो कभी ना कभी आप ट्रिगोनोमेट्री में ये De-Moiver's Theorem जरूर पढ़े होंगे या आने वाले टाइम पे पढ़ेंगे अगर आप B.Sc के स्टूडेंट नहीं है या कभी अगर मैथमेटिक्स नहीं पढ़े हैं। बहुत मज़ा आएगा, आसान भाषा में हम लोग सीखेंगे, सीधे तरीके से स्थिर से देखेंगे कि कैसे यूज करते हैं, कैसे एप्लीकेशन इसका यूज होता है। कभी अगर हो सकता है कि आपके अगर काम में आ जाए तो फिर हम लोग इस थ्योरम का वहाँ पर कैसे यूज करेंगे, कहाँ कहाँ ये यूज हो सकता है, सारे चीज़ों पे हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। ठीक है, तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ, पूरा अच्छे से देखना है, स्किप नहीं करना है। अगर आप B.Sc के स्टूडेंट हैं या मैथमेटिक्स आपको अच्छा लगता है, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं या नहीं भी है, लेकिन फिर भी आपको मैथमेटिक्स सीखना बहुत ही अच्छा लगता है, आप चाहते हैं कि हायर मैथमेटिक्स सीखें, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम हायर मैथमेटिक्स से रिलेटेड रेगुलर अपडेट देते हैं, रेगुलर वीडियोस कंटेंट आते रहता है, जो कि आपको एक एंजॉय भी देगा, एंजॉयफुल भी होता है, साथ में आपको कुछ सीखने को भी मिलेगा कि मैथमेटिक्स हमारे जीवन के साथ कैसे रिलेट करता है, है ना। बहुत सारा चीज़ों को हम लोग यहाँ भी देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का थ्योरम, De-Moiver's Theorem, है ना। बेसिकली ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर से है, आप हो सकता है पढ़े हुए भी होंगे, फिर भी आप देखिए इसमें आपको बहुत सारा नया नया चीज़ें सीखने को मिलेगा, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल भी, भी हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। जैसे De-Moiver's Theorem है, तो De-Moiver's Theorem का हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट ही इसका क्या थ्योरम है जिसको हम लोग प्रूफ करेंगे, फिर उनका हम लोग यूजेस देखेंगे। यूजेस अभी भी हम लोग देख सकते हैं, जैसे कि कभी ना कभी आप ट्वेल्थ वगैरह में हो, रूट्स निकाले होंगे, किसका पॉलिनोमियल का हो या अलग अलग फंक्शन का। जनरली बेसिकली हम लोग क्या देखते हैं, पॉलिनोमियल वगैरह रहता है, उनका रूट्स निकालने में हेल्प करता है। ये भी क्या करता है कि इसका बहुत बड़ा एप्लीकेशन रूट्स निकालने में भी हेल्प करता है। अगर आप B.Sc के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में भी हम लोग क्या करते हैं, कंप्लीमेंट्री फंक्शन हो गया, उसका रूट्स निकालते हैं, तब जाके वो फंक्शन निकालते हैं कांस्टेंट कोएफिशिएंट वाले चैप्टर में, है ना। तो वहां भी ये क्या करता है, बहुत बड़ा रोल निभाता है। दूसरी बात, अगर कोई ऐसा पावर है, सबसे पहले हम लोग यूजेस देख लेते हैं, छोटा छोटा बहुत सारा यूजेस है। अगर मान लेते हैं आपको हम क्या देते हैं, इस तरह का कुछ दे देते हैं, जैसे कि सपोज कीजिए x to the power x to the power four हो गया और प्लस हो गया टू एक्स स्क्वायर और plus one equal to zero. आपको अगर हम बोलेंगे तो रूट्स निकालो तो बच्चों इसका फोर रूट्स होगा, चाहे वो रियल हो या इमेजिनरी हो, है ना। तो चारों रूट्स निकालने में कभी कभी क्या होता है, जो हम लोग डायरेक्ट मेथड जानते हैं तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, लेकिन किसी तरह अगर इसको हम लोग De-Moiver's Theorem जो कहता है उसके स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर दे तो ये बहुत ही आसान तरीके से मुझे क्या देता है, रूट्स निकाल के देता है। इस तरह बहुत सारा जैसे बच्चों की हम लोग निकालते हैं, मान लो x to the power ten है इक्वल टू वन कर दिए, तो देखने में तो लगता है कि भाई साहब ये एक ही या दो ही वैल्यू होगा इसका, क्या x का वैल्यू माइनस वन और या तो वन, दो ही वैल्यू, लेकिन बच्चों ये दो रियल में है, बाकी टेन है पावर तो टेन रूट्स तो कंफर्म होंगे, लेकिन बाकी एट होंगे तो कैसे निकालेंगे, और वो होंगे कॉम्प्लेक्स फील्ड से, लेकिन होगा क्या, निकालेंगे कैसे। तो इसमें De-Moiver's Theorem बहुत बड़ा भागीदारी निभाता है क्या इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। मेरा क्लियर है, फंडा क्लियर है सब कुछ। अब क्या होगा कि अगर हम पहले यूजेस देख लेते हैं बच्चों, तो थ्योरम को पढ़ने का जो मेरा मतलब तरीका है उसमें भी बदलाव होता है। अब क्या करेंगे, हम थ्योरम को एक अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि नहीं ये थ्योरम मेरा आगे बहुत जगह यूज होने वाला है, तो इसको हम अच्छे से पढ़ते हैं। तो जो पढ़ने वाले हैं अगर उसके पहले उसके बारे में थोड़ा जान ले तो पढ़ने का मजा ही कुछ अलग आता है, है ना। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसका प्रूफ देखेंगे, पूरा कंप्लीट प्रूफ अच्छे से आसान शब्दों में आसान भाषा में देखेंगे, सीखेंगे। कोई भी अगर इससे रिलेटेड आपको कमेंट करना हो, कुछ प्रॉब्लम हो, आप निसंदेह इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। अगले वीडियो जब हम लेके आएंगे, अगला जो आपका मेरा वीडियो लेक्चर होगा, उनमें आपके सारे पॉइंट्स को, बातों को ध्यान में रख के हम अगला वीडियो तैयार करेंगे, ताकि आपका जो भी कमी रहता है उनको हम क्या करें, एक वीडियो में ठीक कर दें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रूफ के लिए, तो प्रूफ के लिए हम लोग देखते हैं इसका स्टेटमेंट क्या कहता है De-Moiver's Theorem का। तो स्टेटमेंट क्या है, हम क्या किए हैं बेसिकली यहाँ पे स्टेटमेंट को दो पार्ट में डिवाइड किए हुए हैं, क्या है कि ताकि प्रूफ को भी हमको समझने में आसानी होगा। पहला पार्ट कहता है कि n कोई भी इंटीजर हो, कोई भी इंटीजर मतलब नेगेटिव पॉजिटिव चाहे जीरो, किसी भी टाइप का इंटीजर हो, then cos theta plus iota sin theta पर अगर पावर है ना, तो बच्चों कहता है जो पावर है वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, that is cos n theta plus iota sin n theta. Simple बात है, क्या बोले फिर से देखिए, कहें कि cos theta plus iota sin theta पर जो मेरा पावर है n जो है, जो इंटीजर है, वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। बस बहुत छोटा सा चीज है, लेकिन ये छोटा बम बड़ा धमाका है। देखने में तो बहुत छोटा चीज लगता है, लेकिन यूजेस बड़ा शानदार तरीके से हम लोग देखते हैं। ठीक है, दूसरा कहता है कि मान लेते हैं कि चलो ठीक है इंटीजर के लिए तो काम कर गया, लेकिन n अगर कोई पॉजिटिव फ्रैक्शन भी है या फ्रैक्शन है, पॉजिटिव नहीं सिंपल फ्रैक्शन भी लेते हैं, नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, कोई भी फ्रैक्शन है जैसे p by q, जैसे रेशनल नंबर्स होता है ना, उस तरह से, तो भी कहता है one of the value of, कम से कम एक वैल्यू या One of the value of किसका, cos theta plus iota sine theta का क्या होगा, cos n theta plus iota sine n theta. यहां भी वही बात कहा जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, अगर n फ्रैक्शन हो तो एक वैल्यू ऐसा होगा, इसका मतलब हो सकता है ये जो एक्सप्रेशन है cos theta plus iota sine theta पर पावर n, इसका कोई और भी वैल्यू हो, पॉसिबिलिटीज है, हो सकता है। किस केस में, किस केस में, जब फ्रैक्शन हो। किस केस में, जब फ्रैक्शन हो। एकदम क्लियर कीजिए बात को, है ना। इंटीजर के लिए बराबर ही हो जाएगा, फ्रैक्शन के लिए कहता है एक वैल्यू ऐसा होगा, किसका, cos theta plus iota sine theta. Clear हो गया, पूरा थ्योरम क्लियर हो गया। अब अगर थ्योरम अच्छे से क्लियर हो जाता है तो प्रूफ जो होता है उसका हम लोग सोच सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अच्छा ये चीज़ें दिखाना है ना, तो कुछ कंसीडर करते हैं, कुछ सोचते हैं कि कैसे प्रूफ होगा, उस पर फिर विचार करेंगे हम लोग, है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या देख लिए, यहाँ पे हम सारा चीज़ों को देख लिए। अब चलिए प्रूफ करते हैं। तो प्रूफ सबसे पहले बच्चों हम क्या करते हैं, यहाँ पे पहले पार्ट को प्रूफ करते हैं, ठीक। पहला पार्ट कौन सा, कौन सा जो पहले दिया हुआ है, जब इंटीजर हो उसके लिए, इंटीजर हो उसके लिए। तो इंटीजर के लिए बच्चों हम लोग एक काम करते हैं ना, यहाँ पे क्या करते हैं, इंटीजर है ना, तो एक काम करते हैं, पहले पॉजिटिव इंटीजर ले लेते हैं, फिर नेगेटिव भी ले लेंगे। अलग अलग अगर हम केस करेंगे ना तो काम करना मेरे लिए आसानी हो जाएगा और कुछ नहीं, ठीक है। फिर एन इक्वल टू जीरो के लिए भी देख लेंगे, अगर पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो के लिए काम कर गया तो मतलब कोई भी इंटीजर हो आसानी से निकल गया, ठीक है। तो चलिए केस वन, सबसे पहले क्या लेते हैं बच्चों, केस वन। केस वन में क्या देखते हैं, व्हेन जो n है, n is a positive integer, n is a positive integer, क्या होगा, पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। इससे काम करना आसान हो जाएगा। अच्छा ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर है, मान लिया सर कि ये ठीक है पॉजिटिव है, लेकिन कैसे दिखाएंगे, n कुछ भी हो सकता है पॉजिटिव में, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स वगैरह वगैरह। तो एक काम करते हैं ना, स्टार्टिंग पहले सोचते हैं कि क्या ये थ्योरम n इक्वल टू टू के लिए होल्ड करेगा, सोच के देखते हैं, थ्री के लिए करेगा, सोच के देखेंगे। तो एक काम करते हैं, उस थ्योरम को और अच्छा से समझने के लिए हम क्या करते हैं, जो थीटा है ना, पहले अलग अलग थीटा के लिए वर्क करते हैं ताकि जो कैलकुलेशन हो वो मेरा कहीं गलत ना हो। इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, ठीक है, इसके बारे में भी हम बताएंगे जो हम ये क्यों ले रहे हैं। कुछ चीज़ें पहले हम कॉन्सिडर कर रहे हैं, कॉन्सिडर। आइए सोचते हैं हम लोग साथ में मिलके कि अगर कॉस, छोटा दिख रहा होगा, थोड़ा बड़ा कर देते हैं, कॉस थीटा, काम करते हैं ना, cos theta one plus iota sine theta one, ठीक है, क्लियर देखिएगा यहाँ पे बच्चों, कोई गलती नहीं होना चाहिए। और फिर वापस वही रिपीट करते हैं, कितना, cos theta two plus iota sine theta two. ठीक है, हम क्या किए, पहली बार में एक थीटा वन ले लिए, दूसरी बार में थीटा टू ले लिए, दोनों अलग अलग थीटा लिए। क्यों लिए हैं? क्योंकि गलतियां ना हो प्रूफ करने में, उस वजह से। ठीक है, क्यों लिए हैं? क्योंकि गलतियां ना हो। गलतियां क्या होती है वो भी जैसे हम प्रूफ करेंगे वो भी आपको हम सारा चीज़ें बताएंगे। तो कितना हो जाएगा बच्चों, प्रोडक्ट करने हम लोग को आता ही है, इतना तो हम लोग सीखे ही हैं। तो हो जाएगा यहाँ से cos theta one into cos theta two, real part, iota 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 का स्क्वायर यानी कि माइनस हो जाता है, तो हो जाता है माइनस, कितना हो जाएगा sine theta one into sine theta two. Clear, real part लिख दिए। अब आयोटा साइन थीटा वन को कॉस थीटा टू के साथ करेंगे और कॉस थीटा वन को आयोटा साइन थीटा टू के साथ करेंगे प्रोडक्ट, तो उसमें से क्या होगा मेरे पास आयोटा जो है वो कॉमन आ जाएगा। तो कैसे कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो गया मेरा sine theta one into cos theta two plus फिर cos theta one into sine theta two, cos theta one into sine theta two. Clear, क्या हो जाएगा एक बार में अगर हम लोग इसको देखें तो, तो ये आ जाएगा मेरा बच्चों, क्या ये जो ट्वेल्थ में हम लोग पढ़े हुए एक फार्मूला पे बेस नहीं लग रहा है, cos into cos B minus sine into sine B, तो कितना हो जाता है, तो कहता है cos theta one plus theta two cos A plus B plus plus iota, ये कितना हो जाएगा sine, sine A into cos B plus cos A into sine B, तो साइन ए प्लस बी मतलब theta one plus theta two. एकदम बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। अब थोड़ा सा सोचिए आप, सेम थीटा के लिए अगर वर्क करा दे तो, मतलब थीटा वन थीटा टू को थीटा मान लेते हैं, तो यहाँ पे cos theta plus iota sine theta पर पावर टू हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम हो जाएगा, और यहाँ पे भी theta plus theta two theta और इधर भी हो जाएगा टू थीटा। तो फिर आप बोलेंगे सर अगर यही दिखाना ही था तो हम सीधे स्क्वायर करके क्यों नहीं किए, स्क्वायर करके भी तो हो जाता है। बच्चों दो तक तो दिखता है आसानी से, लेकिन अगर हम क्यूब करेंगे ना तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता मेरा लिए। फिर अगर प्रूव ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाए तो फिर किस काम का है ना। तो प्रूव को जितना हो सके आप सरल रखने का प्रयास करें, ठीक है, जितना हो सके सरल रखते हैं। चलिए ठीक है, आपका बात हम मान लिए। यहाँ पे मेरा कितना आ गया जी, दो के लिए आ गया, तो लेकिन अगर सेम कर देंगे तो वो थ्योरम होल्ड हो सकता है सेम थीटा के लिए, दोनों अगर थीटा वन थीटा टू बराबर कर देते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं ना, सेम प्रोसेस में एक और cos theta three plus iota sine theta three, इनको देख लेते हैं फिर से, ठीक है। नाउ सो ऐसा कर सकते हैं ना, कॉस कॉस या यहाँ पे इंप्लाइज कॉस थीटा वन, थोड़ा सा इसको अच्छा से कर देते हैं, cos theta one plus iota sine theta one, एक ये ले लिए, फिर ले लेते हैं cos theta two plus iota sine theta two, एक ये ले लिए। थोड़ा सा बच्चों इसको नीचे कर देते हैं क्योंकि राइट साइड में क्या है कि, ठीक है इतना हो गया। एक और ले लेते हैं cos theta three plus iota sine theta three. Clear दिख रहा है प्रॉपर तरीके से? उम्मीद है कोई डाउट्स नहीं है यहाँ तक। अच्छा चलिए, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों, पहले अगर इन दोनों को देखें तो ऑलरेडी हम यहाँ पे कर चुके हैं, कितना आ गया, ये आ गया cos theta one plus theta two और iota sine theta one plus theta two, ये ऑलरेडी हमने करके रखा हुआ। इसके साथ बच्चों प्रोडक्ट कौन होगा, cos theta three plus iota sine three. बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप पहले कभी नहीं भी पढ़े हैं तो भी कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ पे बहुत आसान भाषा में ही सीखने वाले हैं, है ना, कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत सरल तरीके से देखेंगे, ठीक है। अच्छा कहता है कि ओके दो के लिए अगर एंगल जुड़ता है तो एक ये नया एंगल और यहाँ पे भी एक नया एंगल, तो सेम प्रोसेस कौन सा अपनाएंगे, ये जो कंसीडर किया हुआ प्रोसेस है उसको सेम अपनाएंगे, फॉलो करेंगे, तो कितना हो जाएगा यहाँ, तो कहता है theta one plus theta two, एक ए एंगल ले लेंगे और एक यहाँ पे ये वाला एंगल, तो कितना हो जाएगा, जुड़ जाएगा, और iota sine theta one plus theta two plus theta three. Simple बात है, कैसे कर दिए तो बच्चों ये जो थीटा वन और थीटा टू के लिए दोनों ऐड हो गया एंगल में, तो theta one plus theta two का एक नया एंगल और यहाँ पे थीटा थ्री एक एंगल, तो क्या हो जाएगा, वो भी ऐड हो जाएगा। अच्छा ये बात है, इसका मतलब फोर के लिए करेंगे तो, तो फोर के लिए अगर करोगे एक और थीटा अपनाओगे तो एक और थीटा यहाँ पे एंगल में ऐड हो जाएगा। सिमिलरली सिमिलरली हम लोग नेक्स्ट पेज पे देखते हैं कि theta one theta two theta three dot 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 theta n के लिए देखते हैं, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, मोटिव क्या है, पावर एन, और फिर बाद में सारे थीटा को सेम कर देंगे, मेरा पॉजिटिव के लिए रिजल्ट रेडी। आ जाइए देखते हैं। सिमिलरली सिमिलरली बच्चों हम डबल एल वाई कर देते हैं, आसान भाषा में सिमिलरली ही होता है ये। सिमिलरली कितना हो गया, cos theta one plus iota sine theta one, ठीक है। अब इतना तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा बहुत हद तक ये वाला। डॉट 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 कहाँ तक गए हम, लेके चले गए एंगल थीटा एन तक, और आयोटा साइन थीटा एन कितना हो जाएगा, तो कहता है कि सारा एंगल ऐड हो जाएगा, सारा एंगल ऐड हो जाएगा, तो ऐड होगा कितना हो जाएगा, कॉस थीटा वन थीटा टू, ये जहां तक कहां तक जाएगा, थीटा एन तक, plus iota sine theta one theta two, ये भी ऐड होके theta. Same to same process से, सेम टू सेम प्रोसेस से, जिस प्रोसेस से हम यहाँ पे ये वाला किए, सेम वही प्रोसेस से। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। तीन के लिए था तीन हुआ, दो के लिए था दो एंगल जुटा, एन के लिए करेंगे तो एन एंगल ऐड हो गया। अच्छा, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, अब कुछ नहीं, हम पुट करेंगे। We put theta equal to सारे एंगल बराबर, क्योंकि मुझे सारे एंगल सेम चाहिए। देन या वी गेट, यहाँ पे ऐसा भी लिख सकते हैं, वी गेट कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो cos theta plus iota sine theta, फिर हो जाएगा थीटा टू के लिए भी तो वही थीटा ही हो जाएगा, है ना। सारे एंगल में हम थीटा से रिप्लेस किए। कहाँ तक चलेगा ये, कहाँ तक चलेगा, तो कहता है अप टू एन टर्म्स। क्यों एन टर्म्स तक चलेगा, क्योंकि सर थीटा एन तक गया हुआ है, तो टोटल कितना फैक्टर है इस तरह का, तो एन फैक्टर है, तो ये कहाँ तक चलेगा, एन टर्म्स तक चलेगा। राइट साइड में कितना हो जाएगा बच्चों, तो कहता है कि राइट साइड में theta plus theta plus dot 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 up to कितना तक, ये भी एन टर्म्स, ठीक। Same to same iota sine वाले के लिए भी होगा, theta plus theta plus dot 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 up to n terms, up to n terms. बस काम खत्म मेरा, प्रूव हो गया। Cos theta plus iota sine theta, अगर पावर एन, क्योंकि एन टर्म तक है तो पावर में आ गया, तो राइट साइड हो गया मेरा cos n theta plus iota sine n theta. कितना आ गया, cos n theta plus iota sine n theta. किसके लिए, केस वन में क्या लिए थे, पॉजिटिव इंटीजर। क्या लिए थे, पॉजिटिव इंटीजर। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं। देख लीजिए सारा चीजें क्या किए हम लोग, सिंपल एक दो तीन तक धीरे धीरे गए और सिमिलरली एन टर्म्स से किए, सारे थीटा को सेम किए, बस खत्म। इतना ही छोटा तो कहता है और कुछ नहीं। एक बार अगर बच्चों पॉजिटिव के लिए हो गया ना, तो उसी के हेल्प से हम लोग नेगेटिव इंटीजर के लिए भी कर लेंगे। और अगर बच्चों इसमें देखोगे n equal to zero, zero के लिए, तो n इक्वल टू जीरो मतलब किसी भी फंक्शन पे नॉन जीरो फंक्शन पे पावर जीरो तो वन, और इधर भी एन जीरो तो कॉस जीरो का वैल्यू वन और साइन जीरो का वैल्यू जीरो, तो अल्टीमेटली वन बराबर वन, तो एन इक्वल टू जीरो के लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है दिखाना, बस पॉजिटिव हो गया। अब केस टू में हम लोग क्या लेके चलते हैं, नेगेटिव इंटीजर, नेगेटिव देखते हैं, फिर हम लोग आगे बात करेंगे। क्लियर है? Okay, case two, case two, केस सेकेंड, ठीक है, when when n is a negative negative integers, n क्या हो, कोई एक नेगेटिव इंटीजर हो, तो अगर नेगेटिव है तो कैसा दिखेगा, तो मान लेते हैं कि लेट n बराबर माइनस एम, और जहां पे m जो है पॉजिटिव इंटीजर है, पॉजिटिव इंटीजर का साइन दे दिया, z प्लस z हो गया, set of all integers plus मतलब पॉजिटिव इंटीजर बिलोंग करता है, मतलब n नेगेटिव है तो माइनस एम करके रख दिया, जहां पे m पॉजिटिव है, ठीक है, हो गया। नाउ अगर इसके लिए है, आ जाओ हम लोग बात करते हैं cos theta plus iota sine theta, तो पावर कितना हो जाएगा, तो n, तो इसको हम लोग आसानी से लिख सकते हैं cos theta iota sine theta पर पावर माइनस एम। अब अगर पावर माइनस एम है तो ऑब्वियस बात है कि इसको हम लोग one by one by cos theta plus iota sine theta पर पावर एम तो कर ही सकते हैं। और m बच्चों मेरा क्या है, m क्या है, m है पॉजिटिव इंटीजर, तो बाय केस वन जो m है वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्योंकि जस्ट अभी केस वन में हम वही काम किए हुए हैं। चलिए अगले पेज पे देखते हैं हम लोग, ठीक है। इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पे cos theta iota sine theta पर पावर n बराबर one by one by cos m theta plus iota sine m theta, cos m theta plus iota sine m theta, कहाँ से, तो कहता है कि from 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 case one, कहाँ से, केस वन से, कहाँ से, केस वन से। अच्छा, लेकिन सर हमको क्या चाहिए, तो हमको चाहिए जो ये n है ना वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो, ना कि m, और m भी यहाँ नीचे है, तो एक काम करते हैं ना बच्चों, रेशनलाइज कर देते हैं। रेशनलाइज करेंगे तो काम आसान हो जाएगा, क्योंकि नीचे आयोटा भी है, माइनस आयोटा के साथ करते हैं तो यहाँ से काम मेरा करना आसान हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, ऊपर करते हैं कॉस एम थीटा और minus iota sine m theta, देखते हैं क्या होता है। उम्मीद तो है कि नीचे अगर कॉम्प्लेक्स में है तो रेशनलाइज कर दें तो कॉन्जुगेट के साथ काम बन जाएगा। ये हो गया इसके लिए प्लस और माइनस ऊपर है तो नीचे भी तो देना पड़ेगा, तो हो गया कॉस एम थीटा और minus iota sine m theta, ठीक है। चलिए ठीक है, कितना हो गया ऊपर, तो cos m theta minus iota sine m theta, cos m theta minus iota sine m theta, clear. नीचे कितना हो गया बच्चों, तो cos a a minus a plus b into a minus b, तो कितना होता है a square minus b square, तो यहाँ हो गया cos स्क्वायर m theta और माइनस बी स्क्वायर मतलब आयोटा का square sine square m theta, iota का स्क्वायर इज माइनस वन तो इक्वल टू प्लस वन, यहाँ हो गया साइन स्क्वायर एम थीटा। और ये तो आसान है, cos square theta plus sine square theta is equal to a for any values of theta belongs to real number system, ये तो दिख रहा है, ये खत्म। ऊपर हो गया cos m theta minus iota sine m theta और डिवाइडेड बाय कितना हो गया वन, डिवाइडेड बाय कितना हो गया वन। क्लियर क्लियर। अब मुझे चाहिए ऐसा काम करो कि n मल्टीप्लाई में हो ना कि m। तो क्या बच्चों आप लोग बताओ, क्या हम ये लिख सकते हैं माइनस एम थीटा, थीटा के जगह m के जगह मतलब थीटा के जगह माइनस थीटा, चूंकि कॉस जो होता है अगर एंगल नेगेटिव में हो तो वह पॉजिटिव हो जाता है बाहर आके। ये माइनस क्या हम एंगल के साथ में मल्टीप्लाई कर सकते हैं? क्या एंगल के साथ में कौन सा ये वाला जो माइनस है हम क्या कर दिए साइन के एंगल में लेके चले गए। चूंकि हम लोग ये सब जानते हैं ऑलरेडी, हम ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पे कि कॉस माइनस कॉस मान लेते हैं cos minus theta equal to कितना होता है cos theta and sine minus theta equal to minus sine theta. Clear. तो यहाँ माइनस हम क्रिएट कर लिए, मुझे माइनस एम चाहिए, इसीलिए माइनस एम क्यों चाहिए, क्योंकि माइनस एम का ही तो वैल्यू है, माइनस एम का ही वैल्यू को हम क्या लिख सकते हैं एन लिख सकते हैं, माइनस एम का ही वैल्यू को एन लिख सकते हैं, बस काम खत्म हो गया। और क्या है, तो ये हो गया मेरे पास कितना आ गया, ये हो गया मेरे पास cos n theta plus iota sine n theta, cos n theta plus iota sine n theta, cos n theta plus iota sine n theta. So so cos क्या था यहाँ पे, cos theta plus iota sine theta पर पावर अगर n होता है, जहां बच्चों नेगेटिव इंटीजर है, उस केस में भी cos n theta plus iota sine n theta मेरे पास आ जाएगा। Cos n theta plus iota sine n theta मेरे पास आ गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। दो केस तो खत्म। अब बच्चा एक सिंपल सा केस, कौन सा, जब जब क्या हो जाए n इक्वल टू जीरो हो जाए, जब n इक्वल टू जीरो हो जाए। तो एक काम करते हैं ना, n इक्वल टू जीरो हम चाहे तो यहाँ पे भी खत्म कर सकते हैं, नहीं तो फिर अगले पेज पे चलते हैं। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक? चलिए ठीक है, केस थ्री लेते हैं।
Case three when n equal to zero. चलिए n equal to zero के लिए भी हम लोग देख लेते हैं, तो कितना हो गया, cos theta plus iota sine theta पर पावर जीरो। तो जीरो जैसे ही कीजिएगा तो ये कितना दे देगा, वन, क्योंकि कोई भी नॉन जीरो अगर फंक्शन है उस पर पावर जीरो हुआ तो वन। क्या हम लोग वन को नहीं लिख सकते हैं, cos zero plus iota sine zero, क्योंकि साइन जीरो तो जीरो और कॉस जीरो का वन, खत्म। अगर कॉस जीरो में जीरो देता है तो क्या कॉस हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते हैं, कॉस कितना जीरो इंटू थीटा और plus iota sine zero into theta, जहाँ पे जीरो से कोई भी नॉन जीरो अगर हम टर्म एलिमेंट नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो क्या हो जाएगा रियल नंबर सिस्टम का, वो ऑब्वियसली जीरो होगा। तो नहीं आ गया ये जीरो जो है यहाँ पे, ये जो जीरो है ये मेरा यहाँ पे जीरो, वो पावर के साथ मल्टीप्लाई हो गया। अगर ये n बराबर जीरो, इसका मतलब, इसका मतलब cos theta plus iota sine theta, n बराबर ना जीरो है, ये n कर दें तो कितना हो गया, इस जीरो के जगह n लिख देंगे हम लोग, और क्या, क्लियर। अब सबमिट कैसे करना है एज ए सब्जेक्टिव पर्पज से, तो सबमिट ये करेंगे, hence for all three cases, hence for all three cases अभी तक के लिए, ठीक है। अच्छा एक काम करते हैं ना, ये तो वन वाला हो गया, वन के लिए फॉर एनी इंटीजर के लिए काम हो गया। एक काम करते हैं हम लोग फ्रैक्शन वाला भी काम कर लेते हैं, उसके बाद क्या करते हैं फिर इसको आगे फाइनल सबमिट हम लोग करेंगे। क्लियर। इसको यहाँ पे क्या करते हैं, केस फोर ले लेते हैं, केस फोर ले लेते हैं जब क्या हो, फ्रैक्शन हो। केस फोर लेते हैं when when n is fraction, n क्या हो जाए, फ्रैक्शन, फ्रैक्शन जो कि हम लोग सेकंड पार्ट बोले थे। फर्स्ट पार्ट में हम क्या किए थे, कोई भी इंटीजर के लिए, सेकंड पार्ट में बोले थे कि फ्रैक्शन के लिए। अब हम लोग क्या करते हैं इसमें फ्रैक्शन के लिए देखते हैं। फ्रैक्शन में क्या करेंगे हम लोग, मानते हैं क्या, लेट लेट n बराबर p बाई क्यू, फ्रैक्शन के लिए n बराबर p बाई क्यू, जहां पे मेरे पास q बिलोंग करता है पॉजिटिव इंटीजर से, p बिलोंग करता है कोई भी इंटीजर हो, एंड फ्रैक्शन है ना, जीसीडी p और q का क्या हो जाएगा one. Clear. p by q ले लिए, दोनों ही इंटीजर है लेकिन q पॉजिटिव इंटीजर लेते हैं, p कोई भी इंटीजर लेते हैं, और दोनों का ऐसा लेते हैं कि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर जो है वो n हो। ऐसा नहीं लेंगे कि टू बाई फोर ले लिए, थ्री बाई सिक्स ले लेते हैं, है ना, इस तरह का नहीं लेंगे। ग्रेटेस्ट इंटीजर कॉमन हो, मतलब कोई भी और फ्रैक्शन कॉमन ना हो, और वो भी क्या ओनली वन, वन ही हो, इसके अलावा और कोई भी दूसरा ना हो। क्लियर है।
अच्छा, हम इसमें कहे थे, याद कीजिए अभी स्टार्टिंग में क्या बोले थे स्टार्टिंग में कि केस टू जो है यहाँ पे कौन सा था सेकेंड पार्ट में कि n is a fraction then one of the value, एक वैल्यू इसका ऐसा होगा, मतलब ये पूरी तरह से इक्वल नहीं भी हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन के लिए। तो इसमें आइए उस इसलिए बोले थे क्योंकि यहाँ पे जो हम करने वाले हैं प्रूफ वो कुछ फंक्शन हम खुद से कंसीडर करके करेंगे, खुद कुछ फंक्शन लेंगे, कुछ फंक्शन के लिए हम दिखा देंगे कि cos theta plus iota sin theta पे अगर कोई भी फ्रैक्शन होता है तो वो फ्रैक्शन एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, बस इतना ही। तो हम यहाँ अपने मन से कुछ कंसीडर कर रहे हैं, कैसा फंक्शन कंसीडर करेंगे वो भी देखिए, ठीक है। कंसीडर कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे अपने मन से कंसीडर, कैसा कंसीडर करेंगे तो cos थीटा बाई क्यू, ठीक है, plus iota sine theta by Q, cos theta by Q plus iota sine theta by Q. अब इस पे हम लोग क्या करते हैं, पावर लेते हैं, इस पे पावर क्यू, चूंकि क्यू पॉजिटिव इंटीजर है तो पावर क्या होगा, एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो हम लोग इसको लिखते हैं कॉस कितना, क्यू थीटा बाई क्यू और iota sine Q theta by Q. बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब ये कितना हो जाएगा बच्चों, तो ये हो जाएगा मेरा cos theta plus iota sine theta. क्या बात है, एक ले लिया हम अपने मन से कुछ कंसीडर किए, इसको दिखा दिया cos theta plus iota sine theta. अब इसमें हम क्या लेंगे, फिर लेंगे qth root of, qth root लेंगे, ध्यान रखना पावर लेंगे, taking power qth root, taking, ध्यान से देखिएगा इसको कैसे हम लोग प्रूफ कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, टेकिंग क्यूएथ रूट, पावर भी लेंगे कि qth root of both side, both sides, ठीक है, कितना मिलेगा हमको क्यूएथ रूट बच्चों जैसे ही लिए हम लोग तो कितना हो जाएगा, यहां से देखो थोड़ा सा, तो कॉस ये जो क्यूएथ रूट है तो कैंसिल होके वन हो जाएगा, इसका मतलब theta by Q plus iota sine theta by Q, ये हो गया आपका, ठीक है, क्यूएथ रूट हो गया, क्यू बाई क्यू हो जाएगा, एक नहीं तो फिर आराम से आप यहाँ पे क्यू बाई क्यू लिख सकते हैं। राइट साइड कितना हो जाएगा, तो कहता है कि ये तो cos theta plus iota sine theta, इस पर पावर हो जाएगा वन बाई क्यू, क्योंकि क्यूएथ रूट है। अब करेंगे क्या, ये क्यू क्यू कैंसिल, अब पीएथ पावर लेंगे, फिर दोनों साइड लेंगे क्या, पीएथ पावर, ताकि ये पी बाई क्यू मेरा एन बन जाए जो कि फ्रैक्शन है, ठीक है, पी बाई क्यू एन बन जाए। फिर लिखते हैं टेकिंग, क्या टेक करेंगे, पीएथ पावर, Taking pth power on both sides we get, जैसे ही हम pth पावर लिए, देखो यहाँ पे क्या था, क्या cos theta by q plus iota sine theta by p, q q हो जाएगा वन, है ना, तो ये हो जाएगा cos theta by q plus iota sine theta by q और इस पे पावर हो जाएगा p, क्योंकि q और q कट के हो जाएगा वन। राइट साइड में कितना हो जाएगा cos theta plus iota sine theta, इस पर पावर हो जाएगा p बाई क्यू। कितना हो जाएगा पावर p बाई क्यू, क्योंकि ऑलरेडी हमने q ले चुके थे। अच्छा, तो p क्या है भाई साहब, तो p कहता है कि सर ये तो कोई भी इंटीजर है और केस वन टू थ्री एनी इंटीजर के लिए हम लोग देख लिए कि वो क्या होता है, एंगल के साथ मल्टीप्लाई होता है, है ना। P क्या है, P तो कोई भी इंटीजर है और Q का था पॉजिटिव इंटीजर था। बहुत बढ़िया, इसका मतलब, इसका मतलब कुछ नहीं सर, क्या करेंगे, ये यहाँ हो जाएगा मल्टीप्लाई, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये p बाई क्यू होगा, p बाई क्यू कितना हो जाएगा, तो कहता है वो n हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया n। अब, अब, अब कुछ नहीं, ये हो जाएगा इधर cos theta plus iota sine theta पर पावर कौन सा, ये वाला n, कितना p बाई क्यू कितना होता है n, इसका मतलब cos n theta plus iota sine n theta. One of the value आ गया ना। हम पहले ही बोले थे कि एक वैल्यू इसका ऐसा होगा, एक वैल्यू बोले क्यों, क्योंकि कंसीडर हम यहाँ पे कुछ फंक्शन हम अपने मन से लेके चले, हो सकता है ऐसा कुछ आप दूसरा भी कंसीडर फंक्शन करें जिसके लिए जो पावर है फ्रैक्शन वाले के अलावे वो भी एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाए। तो हम खुद से कंसीडर करके फंक्शन चले, हम खुद सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम one of the value theorem में भी कहा जाता है कि पॉसिबिलिटीज इन फ्यूचर जाके कि और आ जाए, है ना, ज़्यादा उस पर बात नहीं करते। Hence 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 in all the cases, in all the cases जितना भी हम केस लिए वी गेट, मुझे कितना मिला, बहुत आसान नहीं, कितना मिला, तो कहता है cos theta plus iota sin theta, अगर इसका पावर n हुआ तो हो जाएगा cos n theta plus iota sine n theta. बच्चों इतना बार इसको अभी हम लोग लिख चुके हैं साथ में आप और हम, कि अब तो याद ही हो गया कि कोई भी पावर होगा cos theta plus iota sine theta पर तो एंगल के साथ होगा। इतना बार इस थ्योरम में हम लोग प्रूफ कर लिए, प्रूफ में कई बार हम लोग लिख चुके हैं। और जब याद हो ही गया तो क्यों ना इसका एप्लीकेशन भी देखा जाए, कुछ कुछ क्वेश्चन भी, और कुछ क्वेश्चन क्या करेंगे बच्चों आप लोग के लिए एक्सरसाइज रख देंगे, आप लोग बना के उसको कमेंट कर सकते हैं कि सर हाँ हो गया, या आप अनदर मीडियम से टेलीग्राम पे भी इसको चेक कर सकते हैं। हो सकता है कि जो आप एक्सरसाइज बनाएंगे उनका सॉल्यूशन जहां तक हमसे होगा हम आपको सॉल्यूशन दे देंगे। अब जाके वहाँ पे भी अपना आंसर क्या कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं ना कि आपका सॉल्यूशन सही आया कि नहीं, या आपका क्वेश्चन का आंसर सही आया कि नहीं। लेकिन जहाँ तक मुझे उम्मीद है ये पूरा वीडियो देखने के बाद, पूरा वीडियो देखने के बाद इनमें से प्रूफ से रिलेटेड आपका कोई डाउट्स नहीं बचेगा, ये मेरा मानना है, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट्स होता है तो अब इसी वीडियो के कमेंट में बोलिए, हम अगले वीडियो फिर उससे रिलेटेड एक वीडियो आपको डेडिकेटेड बनाएंगे, जिसमें कि आपका जो जो डाउट्स होता है क्वेश्चन से रिलेटेड कि सर इधर से और कुछ सोच सकते हैं क्या, कि सर इसको दूसरे तरीके से भी सोच सकते हैं क्या, उस पर भी हम लोग मिल के क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। अगर मुझे ज़रूरत महसूस होगा तो हम लाइव क्लास में लेंगे, फिर हम लोग आमने सामने बात करेंगे, है ना, डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया? क्यों ना इसका कुछ क्वेश्चन के लिए भी देखा जाए, है ना। बहुत सारा छोटा छोटा क्वेश्चन है, आप इनसे रिलेट करके देख सकते हैं। कुछ क्वेश्चन मुझे भी याद है, ठीक है। वीडियो बहुत लंबा नहीं करते हुए, क्योंकि ऑब्वियसली कुछ सीखना है तो थोड़ा सा पैशंस तो रखना पड़ेगा, है ना। चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं। एग्जाम्पल कुछ देखा जाए बच्चों, कितना कहता है एग्जाम्पल, हम कुछ देख लेते हैं यहीं से। प्रूफ that, पहला वाला एग्जाम्पल, प्रूफ that, ठीक है, cos theta plus iota sine theta पर पावर अगर फोर है और नीचे कितना है sine theta plus iota cos theta पर पावर फोर। ध्यान देना बच्चों, वहां cos प्लस आई है, यहाँ पे कितना है साइन प्लस आई है, ठीक है। कितना आ जाएगा, तो कहता है कि इसको प्रूफ करो cos एट थीटा, ठीक है, plus iota sine eight theta. कितना प्रूफ करना है, cos eight theta plus iota sine eight theta. आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रूफ करना है। कैसे करेंगे, कैसे करेंगे सॉल्यूशन के लिए बहुत सिंपल है, फटाफट करते हैं, फिर आप लोग के लिए एक्सरसाइज देंगे और इस वीडियो को हम क्या करेंगे यहीं पे एंड करेंगे, ठीक है। फटाफट कर लेते हैं यहाँ पे। तो जो भी गिवन है, गिवन को देखते हैं जल्दी करके। तो cos theta plus iota sine theta पर पावर फोर, कोई बात नहीं, ऊपर तो De-Moiver's Theorem में दिया हुआ ही है, नीचे में खाली अरेंज करना है।
तो sine theta plus iota cos theta पर पावर फोर हो गया। तो क्या लिख सकते हैं ऊपर बच्चों, तो इसको तो हम आसानी से लिख सकते हैं cos four theta plus iota sine four theta, क्योंकि बाय De-Moiver's Theorem है ना। लेकिन नीचे साइन है, आयोटा कॉस के साथ है, तो क्या साइन को हम लोग कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं? साइन को कितना pi by two minus theta, cos pi by two minus theta, और आयोटा रख देते हैं, कॉस को कर देते हैं sine pi by two minus theta, आसानी से, है ना। और इस पूरे पर पावर कितना है, फोर दिया हुआ है, क्लियर, ताकि cos theta plus iota sine theta हो तो पावर जो हो वो एंगल के साथ मल्टीप्लाई हो जाए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ऊपर कितना हो गया, cos four theta iota sine four theta. अब थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं हम लोग। यहाँ पे हो गया पावर फोर, तो कॉस पाई बाई टू के साथ फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो टू पाई माइनस थीटा, और आयोटा साइन कितना हो जाएगा यहाँ पे two pi minus two pi minus कितना हो जाएगा यहाँ से फोर मल्टीप्लाई किया ना तो फोर थीटा, तो यहाँ पे भी मेरा कुछ फोर आ जाएगा, ठीक है। अब सेकेंड क्वाड्रेंट में ऊपर कितना है, cos four theta iota sine four theta. Second quadrant में कितना हो गया, टू पाई माइनस थीटा, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या देता है बच्चों, पॉजिटिव, तो यहाँ तो ये कॉस कितना हो जाएगा फोर थीटा, लेकिन सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव देता है तो हो गया माइनस आयोटा साइन, ये हो गया फोर थीटा, ठीक है। फिर रेशनलाइज करेंगे नीचे से ऊपर में जाएगा, फिर एक बार De-Moiver's लगेगा और मेरा रिजल्ट जो है बहुत आसानी से यहाँ पे हो जाएगा। इसको लिख सकते हैं हम लोग cos four theta plus iota sine four theta, ये तो हो गया एक टर्म। एक रेशनलाइज करेंगे नीचे तो cos a minus b into a plus b, तो a square minus b square, iota का स्क्वायर है तो प्लस वन, तो cos square four theta plus sine square four theta equal to one. तो नीचे को तो हम आसानी से हटा दिए, आप लोग कमेंट करके बोलिएगा अगर समझ में नहीं आए तो क्या किए, रेशनलाइज हम लोग कर दिए, ठीक है। यहाँ पे भी हम कहाँ से किए थे, तो यहाँ हम लिख देते हैं कि by De-Moiver's theorem, by De-Moiver's, ठीक है, De-Moiver's Theorem, हम लोग De-Moiver's Theorem से वहां किए, इसको रेशनलाइज किए। फिर ये सेम एंगल है तो क्या होगा, दो एंगल De-Moiver's से मल्टीप्लाई होकर ऐड हो जाएगा, तो कॉस यहाँ four theta plus four theta eight theta और iota sine four theta plus four theta ये भी हो गया एट थीटा। ये भी कहाँ से, De-Moiver's Theorem से, कहाँ से, De-Moiver's Theorem से। तो कितना हो गया बच्चों, हेंस प्रूव्ड, कितना आसान है, कितना आसान है, क्लियर, समझ में आ गया? कुछ नहीं, दो बार De-Moiver's लगाए, एक छोटा सा रेशनलाइज किए, क्लियर हो गया, है ना। काम करते हैं, अगले एक्सरसाइज दे देते हैं आप लोग को। इस थ्योरम को कंप्लीट देखें, अच्छा लगा इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनाइए, कभी भी इसका यूज होगा फिर आप लोग इसको आसानी से कर सकते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग क्या देखेंगे, इसका एप्लीकेशन देखेंगे। एप्लीकेशन कैसे, nth root of unity क्या होता है, कैसे हम लोग रूट्स निकालते हैं। जैसे इसी वीडियो के स्टार्टिंग में हम बात किए थे कि रूट्स निकालने में काम में आता है, तो कैसे हम लोग रूट्स निकालते हैं, किस किस इक्वेशन के लिए डायरेक्ट यूज करते हैं जिसमें कि डायरेक्ट बेनिफिट हमको मिले। आगे हायर में ये जैसे ओडी हो गया, पीडी हो गया, इस तरह में बहुत सारे का कैलकुलेशन पोर्शन में ये क्या करता है, हेल्प करता है हमारे कैलकुलेशन को इजी करने में। ये सब पे फिर हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपके यहाँ पे आपके लिए आज कुछ एक्सरसाइज हम छोड़ के जाते हैं, बनाना है पूरा कंप्लीट, कोई भी डाउट्स होगा कमेंट करना है, ठीक है। एक्सरसाइज पहला नंबर कुछ ऑलरेडी मेरे पास है, उसी से हम देते हैं, ठीक है। कुछ ऑलरेडी मेरे पास है क्वेश्चन इसका, कीजिए। Prove that, prove that a plus iota b, prove that a plus iota b इस पे पावर, पावर कितना बच्चों, तो m बाई एन, तो क्या, और a माइनस आयोटा b इस पे भी पावर है m बाई एन, तो कहता है कि ये two a square plus b square m by two n, ठीक है, into into cos m by n और tan inverse b by a, cos m by n into tan inverse b by a, ठीक है। इसको बनाना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद, उसके बाद क्या करेंगे, एक क्वेश्चन और देते हैं आप लोगों के लिए, ट्राई करना इस क्वेश्चन को, उम्मीद करते हैं कि ये क्या होगा, बनेगा आप लोगों से। Find, find all, find all roots of किसका, all roots of x to the power four equal to one. क्या बोले, find all roots of x to the power four equal to one. बच्चों देखने में लगता है कि चार रूट्स होगा, क्या क्या होगा वो भी निकालना है। और तीसरा नंबर क्वेश्चन देते हैं, तीसरा में इसमें भी देंगे फाइंड करने, find all roots, अगर नहीं बने कोई बात नहीं, अगला वीडियो में हम लोग देखेंगे, है ना। X to the power six equal to one, जितना सारा रूट्स हो पाए इस, इसका किसका, x to the power six का इक्वल टू वन एक पॉलिनोमियल है, उसका रूट्स निकालना है। अगर आप दूसरे मेथड से करेंगे नो डाउट वहां से भी हो सकता है, लेकिन De-Moiver's Theorem से ये दूसरा नंबर और तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है बहुत ही आसानी से तरीके से हो जाएगा। तो ये क्या है, इसको हम लोग स्टार लगा देते हैं, मतलब थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा दिए, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये लेक्चर पूरा समझ में आया होगा। अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो भी आप देखते हैं, है ना, हो सकता है कि वो किसी और के लिए भी हेल्पफुल हो। तो अगर सब्सक्राइब कर लेंगे, दूसरे को शेयर भी करेंगे, तो सीखने से सीखने से क्या होता है, जैसे ज्ञान होता है, कहते हैं कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है ना, तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, हो सकता है आपके लिए भी बेनिफिट हो गया, तो उनके लिए हो सकता है कि वे उसको कभी अब इससे पहले नहीं समझ में आया हो, लेकिन अगर थ्योरम को देखे इस तरीके का प्रूफ जैसे हम किए वो देखे तो कुछ उसके लिए बेनिफिट कर जाए, कुछ डाउट्स वगैरह हो वो क्लियर हो जाए, है ना, तो ये तो अच्छी बात है। तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, है ना। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।